की तरफ से आज आज आपको एक ऐसे उस्दिये पौधे के बारे में बताने जा रहा हूँ जब कोई भी दवा से खासी नहीं ठीक हो रही हो या कुकुर खासी हो बच्चों को होने वाली तो भी तो ये पौधा जिसको अडूसा या बाकस बोलते हैं इस पौधे के पत्ते का र इस पौधे को अच्छी तरह से पहचान ले एक उकरखासी दम्मा स्वांस रोगों में भी काफी लाबदायक होती है इसके बारे में कहा गया है कि जब तक दुनिया में है तब तक स्वांस के रोगी को या नहीं सोचना चाहिए कि वह स्वांस के रोग से परसान होता रहेग अता ही इस पौधे का उप्योग करें लेकिन छोटे बच्चों को सहद के साथ दें इसका रस्तों हमेशा के लिए पुराना से पुराना हो जाएगा अता है वीडियो पसंद आए तो लाइक करें सियर करें सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और लोग साथ में कॉमेंट ही करें